नमस्कार दोस्तों, बहुत ही चौंकाने वाला खबर सामने आई है। यूपी के एक राज्य हाथरस में वहाँ पे एक फिर से एक निर्भया कांड हुआ है। यानी जिस तरह से निर्भया के साथ बलात्कार हुआ था, साथ ही उसको मतलब शारीरिक कितनी कष्ट पहुँचा था, ठीक उसी प्रकार हाथरस में एक लड़की के साथ ही ऐसा वाकया हुआ है, जिसमें चार आरोपी को गिरफ्तार किया गया है पुलिस के तरफ से। लेकिन पुलिस ने कहा है, पुलिस के जो एसपी हैं वहाँ के इंचार्ज, उन्होंने कहा है कि उनके साथ गैंगरेप नहीं हुआ था। लेकिन पीड़िता ने साफ-साफ मजिस्ट्रेट के सामने ये बयान दिया था कि उनके साथ पूरी तरह से गैंगरेप हुई, साथ ही उनके रीढ़ के हड्डी को तोड़ दिया गया था। जवान मतलब कुछ आवाज़ निकाले कि मुझे नहीं, मुझसे ऐसे मत करो, या कुछ बोल रही थी तो उसके लिए उसका जवान भी काट दिया गया था। तो दोस्तों बहुत ही गंभीर मतलब कह सकते हैं कि ये समस्या है हमारे समाज में कि लड़की के साथ इस तरह से गैंग रेप, फिर से एक निर्भया आई है सामने। उत्तर प्रदेश की ये घटना है हाथरस नाम की एक ज़िले में, जिसे 14 सितंबर को इस घटना को अंजाम दिया गया था। उसके बाद से उसे मतलब पास ही के जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहाँ पे जब वो डॉक्टर से नहीं संभली, फिर उसे अलीगढ़ ट्रांसफ़र किया गया। वहाँ पे भी नहीं समझी, तब उसे दिल्ली ट्रांसफ़र किया गया। तो दोस्तों इसी बीच में बता दूँ आपको कि उस पीड़िता की मौत हो चुकी है। अब उन मतलब इसके सस्पेक्ट में चार लोग को गिरफ्तार किए गए हैं, जिनका नाम है, पहला का नाम है संदीप, दूसरा का नाम है लवकुश, तीसरा का नाम है रवि, चौथा का नाम है रामू। इन चारों को गिरफ्तार कर लिया गया है। अब देखते हैं कि न्याय प्रक्रिया क्या करती है और कितने समय लगता है उसे अंजाम देने में। यानी देश का बस एक ही डिमांड है कि उन सभी को फांसी होनी चाहिए। लेकिन सवाल एक ही है, जिस तरह से निर्भया के आरोपी को फांसी दिया गया था, जिस तरह से निर्भया के आरोपी को इतनी सख्त सज़ा देने के बाद से फिर भी ये कांड नहीं रुका, यानी फिर से एक कांड हो गया कुछ ही महीने बाद। तो दोस्तों सवाल यही उठता है कि क्या फांसी ही एक ऐसी सज़ा है जिस वजह से फांसी देने के बाद भी बावजूद भी लोग नहीं करेंगे, लेकिन ऐसा कैसे हो गया? तो हमें कुछ करना होगा, कुछ जागना होगा, कुछ प्रशासन को जागना पड़ेगा। वहाँ के जो हर राज्य में जिस तरह से के प्रशासन है, जिस तरह के पुलिस है, चकाचौंध करना पड़ेगा, सीसीटीवी लगाना पड़ेगा, बहुत कुछ करने की, चेंजेस करने की ज़रूरत है, क्योंकि विदाउट चेंजेस आप कुछ नहीं कर पाओगे, चाहे कितनी भी सख्त कानून ला दो। तो कुछ ऐसी करनी पड़ेगी जिससे हमारी बेटियां, हमारी बहनें, हमारी माँ सब कोई सुरक्षित महसूस कर सके। तो दोस्तों बड़ी घटना है, आपका कमेंट आना ही चाहिए इस घटना पे। हो सके तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा SHARE भी कर देना, ताकि लोग जान सकें और लोग अपना मतलब कह सकते हैं कि अपना जवाब ज़रूर कमेंट के ज़रिए दे सकें। तो इसके लिए आपको करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल की घंटी जो बजाना पड़ेगा, ताकि आपको इस तरह का न्यूज़ सबसे पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।